नमस्कार दोस्तों, मौसम ताज़ा समाचार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है और मौसम विभाग को लेकर अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर। दोस्तों, एक बार फिर से चक्रवाती तूफान उठा है, जिसकी वजह से अगले 24 से 48 घंटों में जमकर बारिश व ओलावृष्टि होने वाली है तथा पहाड़ी राज्यों में दोस्तों इस वक्त जमकर बर्फबारी हो रही है। आगामी 24 से 48 घंटों में कौन कौन से राज्यों में भारी बारिश होगी, कहां पर शीतलहर चलेगी और कौन कौन से राज्यों में ओलावृष्टि होगी, मौसम विभाग के द्वारा अभी अभी नई लिस्ट जारी कर दी गई है। साथियों, जो हाई अलर्ट पर राज्य रखे गए हैं वो मध्य प्रदेश है, तमिलनाडु है तथा दिल्ली एनसीआर का पूरा हिस्सा है। बता दें दोस्तों, हिमाचल, जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड में बर्फबारी और कई राज्यों में बारिश के बाद उत्तर भारत में कड़ाके की सर्दी लौट आई है। मौसम विभाग के अनुसार मध्य प्रदेश में बारिश का दौर अभी भी जारी रहने वाला है। राज्य में अगले दो दिन में तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस तक न्यूनतम तापमान में गिरावट के आसार हैं। ग्वालियर, चंबल संभाग के जिलों में आज हल्की बारिश हो सकती है। वहीं रतलाम, उज्जैन, देवास, मंदसौर और नीमच जिलों में भी हल्की बारिश की संभावना है। चंबल संभाग समेत ग्वालियर और दतिया में आज कोहरा छाया हुआ है। बालाघाट, छतरपुर और टीकमगढ़ जिलों में मध्यम कोहरा है। प्रदेश के अधिकतर जिलों में 11 डिग्री सेल्सियस तक न्यूनतम तापमान पहुँच गया है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली और उसके आसपास इलाकों में ठंड पड़ रही है। दिल्ली एनसीआर में ठंडी हवाएँ चल रही हैं। दिल्ली में दोस्तों पिछले 24 घंटों की बात करें तो अधिकतम तापमान सामान्य से 2 डिग्री सेल्सियस कम रहा। मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटे तक तेज हवाएँ चल सकती हैं। इसकी वजह से दिल्ली में दोस्तों वायु गुणवत्ता में भी सुधार देखा गया। वायु गुणवत्ता सूचकांक दोस्तों एक सौ इक्यासी के मध्यम दर्ज किया गया। हिमाचल प्रदेश के ऊंचाई वाले और जनजातीय इलाकों में ताज़ा बर्फबारी हुई है। बर्फबारी की वजह से कई सड़कें यहां पर बंद करनी पड़ गई हैं। जो स्थानीय मौसम विज्ञान केंद्र है उसका पूर्व अनुमान है कि 2 फरवरी से 4 फरवरी के मध्य दोस्तों अधिकतम ऊंचाई वाले पहाड़ी इलाकों के कुछ हिस्सों में बारिश या बर्फबारी हो सकती है। इसके अलावा 4 फरवरी तक राज्य में मौसम शुष्क रहने की संभावना जताई गई है। शिमला और किन्नौर के सेब उत्पादक इस बर्फबारी से खुश हैं क्योंकि उनका मानना है कि इससे फसल को लाभ होगा। वहीं राजस्थान में बारिश के बाद सुबह कोहरा छाया हुआ है। मौसम विभाग आज कई इलाकों में घना कोहरा छाया रहने की उम्मीद जगाई है। वहीं साथ ही बता दें, जयपुर के हवाई अड्डे पर दृश्यता 50 मीटर दर्ज की गई। घने कोहरे के कारण विशेष रूप से राजमार्गों पर यातायात प्रभावित रहा। अब दोस्तों संक्षेप में आप सभी को मौसम की अपडेट बता दें। इस वक्त दोस्तों जो चक्रवाती तूफान सक्रिय हुआ है, इसकी वजह से जो दक्षिणी भारत के राज्य हैं इनमें दोस्तों केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु, पुडुचेरी ये मुख्य रूप से है। यहाँ पर जमकर बारिश होने वाली है। तथा उत्तर भारत और उत्तर मध्य भारत के जो राज्य हैं उनकी बात करें तो सबसे हाई अलर्ट पर मध्य प्रदेश है और दिल्ली एनसीआर के इलाके हैं, जहां पर अभी भी अगले दो दिनों तक बारिश की संभावना बनी हुई है। इसके साथ ही दोस्तों उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, राजस्थान तथा दोस्तों हरियाणा, पंजाब, ये ऐसे राज्य हैं जहां पर भयंकर कोहरा अगले दो दिनों तक देखने को मिलेगा तथा इसी के साथ में शीतलहर भी चलने वाली है। मौसम से जुड़ी सभी राज्यों की बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी पाने के लिए चैनल अभी ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें तथा आप हमारी वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बता कर जाएं। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।